हेलो एबरिवन, वेलकम टो मेर्टव चनल डिक्क्या स्मार्ट बियलोजिक क्लासेज आज किस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं 12th क्लास के जह हैं 3rd chapter के बारे में जो हिंदी मेडियो में होगा और इस chapter का नाम होगा जह है Human Reproduction इस वीडियो में हम आपको बताने वाले Human Reproduction के अंदरगत आने वाले एक महतपून टॉपिक के बारे में जिसका नाम है Male Reproductive System इस Male Reproductive System के अंदरगत आने वाले कुछ टॉपिक है जिसका नाम है Primary Sex Organ और साथे सथ हम आपको बताने वाले हैं Formation of Testis के बारे में इससे पहले आपको बिसे जनकर एक लिए बता दे कि जहना और भी तीन लेक्षर के वीडियो बना दिये गए हैं और अगर वो आप नहीं देखे हैं तो उसको आप देखिए ताक कि इस वीडियो को समझने में आपको ज़्यादा सुबदा हो अगर वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जागा वहाँ से भी आप देख सकते हैं और नहीं तो फिर इस वीडियो के आई बटन में आपको मिल जाएगा लिंक वहाँ से भी आप देख सकते हैं और नहीं तो फिर आप क्या कर सकते हैं तो हमारे जहना चैनल के फ्लेलिस्ट में भी जाकर कुछ को आप देख सकते हैं ताक कि वीडियो को आप आसानी चा और समझ पाएं तो चलिए बीने टाइम वेस्ट की हम शुरू करते हैं हम आपको बता दें कि पिछले जहना वीडियो में हम आपको बताया थे लेक्चर थार्ड में हम आपको बताया थे जहना क्या बताया थे तो यहां पर हम आपको जनकारिया देते हैं कि structure of male reproductive organ या system के बारे हम आपको जनकारिया दिये थे जिसमें की आपको introduction के रूप में बताया गया था लेकिन इस वीडियो में हम आपको पूरी तरह से जह डिप में जनकारिया देंगे आप ध्यान से इसको सुनते रहे और समझते रहे तो चलिए इस वीडियो का जहाँ सबसे फ़हला ट्राफिक जो होगा वो होगा primary sex organ जिसे हम लोग हिंदी में बोलते हैं प्रात्मिक लैंगिक जनन अंग इसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं या प्रात्मिक लैंगिक जनन अंग किसे कहते हैं जैसे व्रिष्ट या टेस्टीज व्रिष्ट नी कोई हम लोग क्या कहते हैं जनकारिया के बतादें कि जो प्राात्मिक अंग होते हैं यानि कहने करते हैं तेस्टीज जो होते हैं वो क्या करते है इगमको को बनाते है और साथी साथ हार्मोनों को भी बनाते है अब चलिए बात आ जाती है कि जो क्या होते है वरिष्ण होते है यानि कहने कारत कि जो प्रात्मिक अंग होते है जो वरिष्ण है वो क्या करता है सुक्रानू को बनाता है और साथी साथ जहना हार्मोन के रूप में किसको बनाता है इस्टोजेन और टेस्टोए स्टोन को निर्मान करता है यहां तक क्लिर हो गया कोई दिक्कत तो चलिए आगे हम चलते हैं जो हमारा second topic होगा वो क्या होगा टेस्टिज होगा जिसको लोग हिंदी में वरिष्ण कहते हैं वरिष्ण क्या है उसके बारे में हम आपको बताते हैं वरिष्ण जो है नरका जहाँ प्रमुक्ष जनन अंग माना जाता है क्यों माना जाता है उसके बारे में हम आपको थोड़ा सा जनकारिया देते हैं इसलिए माना जाता है क्योंकि यह सुकरानों को निर्मान करने का कारे करता है और यह जो है कहां पाए जाते है उसके बारे में हम बता रहे हैं ये उदर गुहा के क्या होती है बाहर दोनों जंगाओं के बीच वरिष्ण कोस में कोमल एवं अंडाकार सनचना के रूप में क्या होती है पाई जाती है इसके लंबाई जो होती है कितनी होती है पांस सेंटीमीटर और चलाई जो होती है वो कितनी सेंटीमीटर होती है 12 ग्राम होती है और कहीं कि आपको जहां 15 ग्राम भी मिलेगा परसान होने के जो इतना है जो आपको क्यूशन मिलेगा उस क्यूशन के जहना आपको जहां 15 ग्राम को देंगे जिसमें आपको ज्यादा तर इस परकार के खीशन देखने को मिलेगा तो परसान नहीं होना उसको आसानी से डिलिंग कर लिना है तो चलिए हम नेक्स ट्रॉपिक के बारे में बात करते हैं नेक्स ट्रॉपिक जो हमारा होगा वो क्या होगा formation of testage जिसे हम लोग हिंदी में बोलते हैं वरिष्ण का निर्मान वरिष्ण के निर्मान के बारे में हम आपको बता रहे हैं आप ध्यान से इसको सुनिए और समझिए वरिष्ण का जो निर्मान होता है वो तीन आवरनों द्वारा होती है यहीं आप का सकते हैं कि जो वरिष्ण होते हैं वो तीन आवरनों द्वारा धाका रहता है और जो वो तीन आवरन होते हैं जहां वो क्या होते हैं संयूजी उतक से बने होते हैं उन तीन आवरनों के बारे में हम आपको आगे बता रहे हैं ध्यान से इसको देखिए और सुनिए तो देखिए तीन आवरन यहां पर है फर्स्ट आवरन का जो नाम है वो क्या है टूनिका वेजी नाइलिस देख रहे हैं तूनिका वेजी नाइलिस अब चलते हैं सेकेंड जहां टूनिका वेजी नाइलिस को हम लोग हिंदी में क्या कहत तो स्वेत कंचुक के नाम से जानते हैं और तिसरा जो है लेयर उसका नाम है टूनिका वासकुलोसा को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं तो संवहनी संकुचक यहां तक clear हो गया ध्यान देंगे हिंदी जो है आप जितने वे book को अगर आप देखते हैं थोड़ा सा आपको different type का हिंदी मिलेगा लेकिन सभी book में आपको English common ही मिलेंगे तो इसलिए आप English पर भी focus विसेस करें ताकि आगर आपको सुभधा हो और projector हम चलाएंगे तो उसमें भी आपको English ही जादतर देखने को मिलेगा तो English पर भी आप focus करते जाएं आपको दिकत नहीं होगी तो चलिए हम इन तिनों layer को जो है एके करके आपको बता रहे हैं और समझा रहे हैं आप ध्यान से इसको सुनिए और समझे चलिए तो फर्स्ट लियर जो था वो क्या था तो टूनिका वेजी नाइलिस इसके बारे में हम आपको बता रहे हैं आप ध्यान से इसको सुनिए आप कह सकते कि यह दोहरी परिट्वनियम झिली द्वारा बनी सबसे बाहर यावर मानी जाती है और इस दोहरी जिली के बीच में जो है खाली अस्थान होते हैं उस खाली अस्थान को हम लोग क्या कहते हैं संक्री गुहा के नाम से जानते हैं उस संक्री गुहा में क्या होते हैं द्रव पाया जाता है जिसके करण क्या होती है वरिष्ण आसानी से वरिष्ण कोस में गति करता है या मूब करता है अब चली आपको ध MMN पूछा जाए कि बताए वरिष्ण ус में किस के द्वारा क्या करता है मूब करते है तो आपको बताना होगा कि खाली अस्थान जैनि संक्री जो गुहा होते हैं, उसमें धर्भव पाया जाते हैं, जिसके करण आसानी से क्या होता है, वरिष्ट्न कोस में गती करता है, या गटी करता है, तो चलिए, यह आपको फर्स्ट जहान लेयर के बारे में जनकारिया दे दिया गया, थ्याशा और भी हम आपको पर देखेंगे यहां पर आप सामने जहां लिखा हुआ देख रहे हैं बीच का लेयर होता है उसको वनहों बोलते हैं TUNICA VASCULOSA तो TUNICA VASCULOSA जो होता है वो इस भागों को हम लोग कहते हैं तुनिका VASCULOSA यह बात क्लियर हो गई यहां तक को दिक्कत तो चलिए फरस्ट आवरन के बारे में major tip estimation दे दिया गया और बता दिया गया ठीक है और इसकाद हम second जहना और third के बारे में अधिन करेंगे उससे पहले कि थोड़ा सा अभी हम जनकारिये दे दें कि यह जो है क्या है विरिष्ण है तो यह जो 3D figure में आपको दिखाया गया और यह क्या है यह जनक देख करके compare करके आप समझ सकते हैं जो विरिष्ण है यहाँ पर भी वही है सेम टू सेम है फर्क है कि 3D सनचना करूप में है और यह जनक जनकार रूप में है यहां तक clear आगे चलते हैं second layer के बारे में हम आपको बताते हैं तो second layer का जहाँ नाम हम बताया थे पहले भी और अभी भी हम जिक्र कर देते हैं उसका नाम है क्या टूनिका एर्बुजिनिया इसका भी निमान क्या होती है सयोजी उतको द्वारा होती है दूसरी बात कि यह जहाँ विरिष्ण का मध है या दूसरा layer भी माना जाता है कोई दिखते हैं तक चलिए जो क्या होता है विरिष्ण के अंदर प्रवेस करता है प्रवेस करके क्या करता है करिक सेप्टा या अनेक सेप्टा का निमान करता है जिससे क्या होती है विरिष्ण जहाँ अनेक खंडों में या पालियों में उत्र भारे में हम आपको बताते हैं इसका भी निर्मान जो होता है और किसको से दोरा होती है दूसरी बात दियान रखना है कि सबसे ज़्यादा जो पाई जाती है रग्त और छिकाये पाई जाती है यह तो सेमनी फेरस जहना टिविल्स है जिसको लोग हिंदी में कहते क्या है तो सुक्र जनन नलिका के नाम से जानते हैं तो हम आपको बता रहे हैं शुक्रंडृयन नलिका क्या होता और कहां होती है किस परकार होती है भाते हैं. अचौ्सकाय पाय जाती है जू हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे तब तक उस वीडियो का इंतजार कीजिए अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए share कीजिए किसी प्रकार के कोई question या सुझा हो तो comment box में जरूर बताईए और पुछिए और हमारे youtube channel को subscribe कीजिए और bell icon को press कीजिए क्योंकि इस प्रकार के जब हम वीडियो बनाते रहेंगे तो आपको notification मिलते रहेंगा और आप उसके माधियम से देखकर के असानी से सिख पाएंगे अगर वीडियो जह पसंद आया हो तो आप अपने दोस्तों के पास भेजिए WhatsApp ग्रूप में, Facebook ग्रूप में या दर जो भी social माधियम है जिसके माधियम से आप अपने दोस्तों तक इससे पहुचा सकते हैं पहुचाएं ताकि उन्हें भी सिखने का भरपूर मौका मिल सकते हैं